नमस्कार दूस्तू दूस्तू आज हम बात करने वाले हैं सर्सो का तेल और कपूर का मिसरन के फाइदू के बारे में बात करेंगे दूस्तू सर्सो का तेल और कपूर का मिसरन सेहत को कई समस्याओं से दूर रख सकता हैं अगर हम उनके पोष्टिक तत्व की बात करें तो सर्सो के तेल के अंदर भरपूर मात्रा में उर्चा, फेटी एसिड, एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल, एंटी इन्फलेमेटरी म एंटी ओक्सिडेंट आधी गुन मुझूद होते हैं जो कई समस्याओं से दूर रख सकते हैं ऐसे में अगर इन दोनों को एक साथ जोड़ा जाए तो सेहत को कई फाइदे हो सकते हैं दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे सर्सो कतेल और कपूर का मिसरन ताउचा पर सर्सो कतेल और कपूर का मिसरन अपनी ताउचा पर लगाते हैं तो यह न केवल कील मौहासों से दूर रखता हैं बलकि जुरियों से चुटका रादिलाता हैं इससे अलग खाज, खुजली, ताद, आदी समस्याओं को दूर करता हैं और चेहरे को ठंड़क पर इस कर सकते हैं ऐसा करने से गठिय के कारण होने वाले धर्द और सूजन से रहत मिलती हैं सर्सो का तेल और कपूर काफी पुरानी गठिय को दूर करने में भी उप्योगी हैं नमबर तीन, कमर का दर्द होता है दूर दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि एक ही अस्तान पर बैटे रहने के कारण लोगों को कमर में दर्द होता है या सर्दी के दिनों में लोगों की कमर अखड़ जाती है ऐसे में ये लोग सरसो के तेल में कपूर मिलागर पर भावी तज़्दान पर लगा सकते हैं ऐसा करने से न केवल कमर का दर्द ठीक होगा बलकि अकडन भी दूर हो जाएगी नमबर चार दिल की समस्य से मिलता है चुटकारा दोस्तो दिल की सेहत को तंदुरुस्त बनाने में सरसो का तेल और कपूर आपके बेहद कामा सकता हैं बता दे कि सरसो का तेल और कपूर से बना मिसरन अगर आप दिल के साथ साथ हाथ पैरों में लगाते हैं और अच्छे से मालिस करते हैं तो ऐसा करने से दिल की सेहत को फाइदा हो सकता है दोस्तो अगर आप अपने बालों को बढ़ाना चाते हैं या जड़ते बालों को रोकना चाते हैं तो सरसो का तेल कपूर के साथ मिलाएं और अच्छे से मालिस करें ऐसा करने से न केवल बालों की समस्या दूर होती हैं बलकि उनका जड़ना भी बंद हो जाता है दोस्तों आखों की समस्याओं को दूर करने में भी सरसो का तेल और कपूर आपके बेहद कामा सकता है बता दे कि रात को सोने से पहले अपने पैरों के तलवों पर सरसो का तेल और कपूर से बने मिस्रन से मालिस करें ऐसा करने से नकेवल आखों की कम जूरी दूर होती है बल्कि आखों की रोसनी भी बड़ती है नमबर साथ दातों के लिए अच्छा दोस्तों दातों की समस्य को दूर करने में भी सरसो का तेल और कपूर बेहत उप्योगी हैं ऐसे में आप सरसो का तेल और कपूर से बना मिसरन दातों पर लगाएं और कुछ समय बाद उसे थूख दें उसके बाद अच्छे तरीके से सादे पाने से कुल्ला करें इसके अलावा आप इस मिसरन में नमक को भी मिला सकते हैं दोस्तो आईए जानते हैं सरसो का तेल और कपूर लगाने का तरीका क्या है दोस्तो बतादिकी सरसो के तेल में कपूर को मिलाएं और परभावी तस्तान पर लगाएं आप चाहे तो सबसे पहले सरसो के तेल को गरम करें उसके बाद उसमें कपूर को मिलाएं और फिर तवचा पर लगाएं दोस्तो अगर आप सेहत की कई समस्याओं से चुटकारा पाना चाहते हैं तो सरसो का तेल और कपूर का मिसरन आपकी कई समस्याओं को दूर करने में उप्योगी हैं ध्यान रहे सरसो का तेल और कपूर का मिसरन अगर मुँ में चला जाए तो सेहत को नुकसान भी हो सकता है दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें